हाल के महीनों में चलते-फिरते, हंसते खेलते, नाचते गाते, वर्कआउट करते लोगों की मौत के कई मामले सामने आए हैं। सोशल मीडिया के जरिए इस तरह की घटनाओं के कई वीडियोस भी सामने आ रहे हैं। तो सवाल यह है कि Cardiac Arrest की ऐसी घटनाएं अचानक से क्यों बढ़ रही हैं? कहीं इसका Corona से तो कोई लेना देना नहीं? लोगों के मन में ऐसे तमाम सवाल उठ रहे हैं और इसे लेकर तरह तरह की अफवाहें भी फैल रही हैं। इन्हीं सवालों के मद्देनजर अब I C M R यानी कि Indian Council of Medical Research ने एक स्टडी शुरू की है। I C M R ने अपनी इस स्टडी में एम्स के कुछ टॉप कार्डियोलॉजिस्ट और फॉरेंसिक स्पेशलिस्ट को भी लगाया है। ये एक्सपर्ट्स मिलकर देश भर में अचानक हो रही मौतों के मामले की पड़ताल करने में जुटे हैं। इसके लिए वर्बल ऑप्टिसी का तरीका अपनाया जा रहा है। इसमें इस तरह की जानकारियां जुटाई जाती हैं कि जिस शख्स की Cardiac Arrest से मौत हुई है उसमें क्या लक्षण दिखे थे, किन परिस्थितियों में मौत हुई, उन्हें पहले से कोई दिक्कत तो नहीं थी। एक्सपर्ट्स का मानना है कि Cardiac Arrest के लक्षणों को नजरअंदाज करना ठीक नहीं है। हर उम्र के लोगों को समय-समय पर स्वास्थ्य की जांच करवाते रहना चाहिए। फिलहाल I C M R अपनी स्टडी के जरिए ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिर भारत में अचानक Cardiac Arrest के मामले बढ़ने की वजह क्या है। अब स्टडी पूरी होने के बाद ही पता लग पाएगा कि मौतों का Corona से कुछ लेना देना है भी या फिर नहीं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News twenty four.